Hello everyone, welcome to PRAGATIPATH, my name is Pragati Mishra. और देखिए अभी तक मैं आपको CDP, CDP का पेपर 1, ठीक, और EVS का दे चुकी हूँ आपको आंसर की। ये आपका CDP का पेपर 2 है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपकी 99.9% सही होंगे आंसर्स, ठीक है। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। बच्चों का विकास, बच्चों का विद्यालय में असफल होना, ये किस चीज को दर्शाएगा? तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा, निर्दिष्ट करता है कि विद्यालय इन बच्चों की आवश्यकताओं और रुचियों की पूर्ति करने में समर्थ नहीं है। सेकंड आपका क्या है, समूह में एक दूसरे से को पढ़ाने और सहायता करने से क्या होगा कि बच्चे स्वयं की चिंतन प्रक्रिया पर आक्षेप कर सकते हैं और संज्ञानात्मक क्रियाकलाप के उच्च स्तर तक पहुंच सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, एक कक्षा में अध्यापिका अपनी शिक्षा, शिक्षा शास्त्र व आकलन की विधियों को विद्यार्थियों की व्यक्तिगत जरूरतों के अनुसार परिवर्तित करती हैं, तो ये होएगा आपका प्रोग्रेसिव एजुकेशन में, प्रगतिशील शिक्षा में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने प्रस्तावित आ, किया है कि बच्चों का चिंतन गुणात्मक रूप से वयस्कों की अपेक्षा अलग होता है? तो ये आपका जीन पियाजे यहाँ पे सही जवाब होंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, विकास के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे कौन सा सही कथन होगा आपका? यहाँ पे सही कथन आपका हो जाएगा, बच्चों के विकास में बहुत सी सांस्कृतिक विविधताएं होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से मध्य बाल्यावस्था की अवधि के मुख्य प्रमाण चिन्ह कौन सा है? तो यहाँ पे आपका सही हो जाएगा तर्कसंगत विचारों का विकास जो प्राकृतिक रूप से मूर्त है। नेक्स्ट देखिए, बच्चों के सामाजिकरण में विद्यालय, तो विद्यालय द्वितीय कारक होता है, परिवार एवं पास पड़ोस प्राथमिक, आपको पता होगा। लॉरेंस कोलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार व्यक्ति किस अवस्था में जब अविश्वास करता है तो वर्तमान सामाजिक प्रणाली को सक्रियतापूर्वक बनाए रखने से धनात्मक मानवीय, तो ये आपको सामाजिक वर्ग सुरक्षित करता है, आपको समझ में आ रहा होगा आपको देखने में ही, सोशल ऑर्डर मेंटेनिंग ओरिएंटेशन यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट है, बाल्यावस्था की अवधि, अवधि में विकास होता है, कैसा विकास होता है? तो यहाँ पे आपका जो विकास होता है ये बहुस्तरीय होता है, मल्टी लेयर्ड होता है और कॉम्प्लेक्स होता है। बाल्यावस्था की बात यहाँ पे कर रहा है तो ठीक है। और बाकी मापा नहीं जाता विकास को, ऐसा तो नहीं है, विकास के अंदर आपका वृद्धि भी आ जाती है तो वृद्धि को मापा जा सकता है। बाल्यावस्था में वृद्धि इतनी धीमी गति से नहीं होती है, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए, निकटस्थ विकास का क्षेत्र किसे कहते हैं? तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा बच्चों का वर्तमान स्तर पर स्वतंत्र प्रदर्शन और वयस्क के व अधिक कौशल वाले समकक्षियों की सहायता से बच्चे के मध्य का क्षेत्र। तो क्षेत्र की बात करता है तब आपका ये हो जाता है स्कैफोल्डिंग। मैंने आपको बता ही दिया था कि स्कैफोल्डिंग जो होता है वो एक तरीके की हेल्प होती है जो एब्स्ट्रैक्ट होती है। नेक्स्ट देखिए, जीन पियाजे के अनुसार बच्चे अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, तो अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था जो है इसमें बच्चे क्या करते हैं, मैंने आपको कई बार बताया था ये चीज कि अमूर्त यानी कि आपका फोर्थ वाले स्टेज में चला गया, यानी कि एब्स्ट्रैक्ट, तो वहां पे आपका परिकल्पित निगमनात्मक तर्क और प्रतिज्ञप्ति चिंतन करने में समर्थ है, ये वाला हो जाएगा। ये आपका सिंबॉलिक थॉट चला जाता है पूर्व संक्रियात्मक में, और ये केंद्रीकरण उत्क्रमण ये सोच ये भी आपका इसी में चला जाता है, संरक्षण वर्गीकरण आपका। तो ये सारे आपके हो जाते हैं अलग अलग स्टेज में। ये आपका सीरिएशन वगैरह कॉन्क्रीट में चला जाता है, ठीक है। अनुत्क्रमणीय सोच आपकी कब होती है, थर्ड सेकंड आपकी जो प्री ऑपरेशनल होती है, थर्ड वाली में आपकी रिवर्सिबल हो जाती है। हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा बुद्धि के प्रकार और अंता स्थिति अनुपालन संभावना के अनुसार सही? आपको सही पहले ही देख के समझ में आ गया होगा कि शारीरिक गतिक संवेदना की बात कर रहा है, बॉडली काइनेस्थेटिक, तो यहाँ पे एथलीट आएगा, ठीक है, बाकी मैच नहीं खा रहे हैं। नेक्स्ट देखिए ले वाइगोत्स्की के अनुसार क्या, तो ले वाइगोत्स्की ने तीन चीजों की बात करी है, आ, समाज, कल्चर और लैंग्वेज, ठीक, तो ये चीज ध्यान रखिएगा। भाषा अधिग्रहण चॉम्स्की का है, मैंने कल ही बताया था आपको, एल ए डी कल्याण अकेडमी की क्लास में मैंने आपको बताया था, ठीक है। और परिपक्वन मैच्योरिटी जीन पियाजे, और आपका विकास के जो चरण चार दिए हैं वो भी पियाजे ने दिए हैं। एक प्रगतिशील कक्षा में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान अधिगमकर्ताओं का मूल्यांकन, तो मूल्यांकन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि समझ की जानकारी देता है, ठीक। तो ये वाला आपका सही हो जाएगा, ये तो बिल्कुल नहीं होगा, लेबलिंग तो करनी ही नहीं है आपको, बाकी आपके नेगेटिव थे यहाँ पे, तो ये आपका इतना हुआ। देन आपका ये वाला आता है सांस्कृतिक उपकरण, यहाँ पे सांस्कृतिक उपकरण की बात कर रहा है, अभी बताया आ, आपका सोसाइटी, कल्चर और लैंग्वेज, ये तीनों किसके होते हैं, वाइगोत्स्की के। कक्षा में लिंगों में जेंडर रूढ़िवादिता कम करने और विकास के विस्तार की संभावना को बढ़ाने के लिए प्रभावशाली पद्धति कौन सी है, तो पद्धति आपकी कौन सी हो जाएगी यहाँ पे, मिश्रित लिंग समूह बनाएं और विचार विमर्श करें। हम लोगों ने ये चीज पढ़ी भी थी कि डिस्कशन से ही इस चीज को हम लोग सामना कर सकते हैं, दूर कर सकते हैं। बहुभाषिकता जो है आपकी मल्टीलिंगुअलिज्म, तो ये हमेशा क्या होता है आपका एक रिसोर्स होता है, एक असेट होता है, ये भी आपने कई बार पढ़ा, लैंग्वेज में भी आपका क्वेश्चन इससे आ जाता है। बाल केंद्रित कक्षा वह है जिसमें अध्यापक लचीला होता है, मतलब एक फ्लेक्सिबल होता है, टाइम टेबल भी आपका थोड़ा फ्लेक्सिबल होता है इसमें, ठीक है। व्यक्तिगत इंडिविजुअल तरीके से बच्चों की आवश्यकताओं को पूरा किया जा रहा है। बाकी चीजें आपकी यहाँ पे गड़बड़ हो जाती हैं, बाकी जितने भी ऑप्शंस थे। पठन वैफल्य, यहाँ पे जो आपका पठन वैफल्य से रिलेटेड आया है, यहाँ पे आपका दे दिया गया है, यहाँ इन्होंने डिसलेक्सिया, डिसलेक्सिया में इन्होंने क्या दे दिया है, वैसे तो आपका यहाँ पे डिसलेक्सिया में पढ़ने की रहता है, बट यहाँ पे इन्होंने पढ़ने और लिखने की कौशलता का विश्लेषण से दे दिया है, ठीक है। आंशिक दृष्टि वाले जो विद्यार्थी हैं उनके लिए कौन सी सामग्री उपयुक्त नहीं है, तो छोटी मुद्रा वाली कार्यशीट जो होती है तो उनको ठीक से उससे नहीं दिखाई पड़ेगा। समावेशी शिक्षा के पीछे अंतर्निहित विचार कौन सा है, तो ये वाला हो जाएगा आपका दार्शनिकता कि सभी बच्चों को नियमित विद्यालय में समान शिक्षा पाने का अधिकार है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, प्रभावशाली और सृजनात्मक बच्चों की आवश्यकताओं को किस प्रकार संबोधित किया जा सकता है, तो चुनौतीपूर्ण कार्य दो और नीरसता को दूर करने के लिए क्रियाकलाप करवाओ, ठीक, ये वाला सही हो जाएगा। प्रतिकूल परिस्थितियों और वंचित पृष्ठभूमि वाले अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने के लिए कौन सी पद्धति प्रभावशाली नहीं है? तो आपका यहाँ पर ये हो जाएगा कि मतलब विद्यालय के बाहर जाके उनको ट्यूशन पढ़ने के लिए कहा जा रहा है, जिससे अधिक ध्यान ना देना पड़े। बाकी तीनों आपके पॉजिटिव निकल के आ जाते हैं ना, यहाँ पे नहीं पूछा था तो नेगेटिव आपको ये वाला दिखा, ठीक है। बाकी प्रोत्साहित करना बढ़िया बात है और बातचीत करके आवश्यकताओं चुनौतियों को समझना भी बहुत अच्छी बात है और फोर्थ वाला भी आपका अभिप्रेरित करना बहुत अच्छी बात है। फिर शारीरिक स्वास्थ्य और सांवेगिक अवस्था की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है, ठीक है, plays an important role. Next देख लीजिए, कक्षा में अर्थपूर्ण अधिगम को प्रोत्साहित करने के लिए अध्यापिका को क्या करना चाहिए? तो यहाँ पे आपका देखो, यहाँ पे आपका किस तरीके से आप निकालेंगे कि आपका सेकंड और फोर्थ जो था, सेकंड और फोर्थ यहाँ पे मैंने ऐसा देख लिया कि सेकंड और फोर्थ आपका नेगेटिव जा रहा है, तो वो हुआ कौन सा सही, पहला और तीसरा, ठीक। फिर नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण विद्यार्थियों को अधिगम के लिए अभिप्रेरित करने के लिए प्रभावशाली पद्धति है? तो ये आपका हो जाएगा पाठ उपलब्ध कराना और जब नया कौशल सीख रहे हो। बच्चों के चिंतन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो नहीं है तो नेगेटिव वाला आपका सही हो जाएगा कि बच्चे सोच नहीं सकते, सोच तो सकते हैं ना बच्चे। नेक्स्ट देखिए, अधिगम एक डैश और डैश प्रक्रिया यहाँ पे आपका सही हो जाएगा, जटिल प्रक्रिया है और एक सक्रिय प्रक्रिया, एक्टिव प्रक्रिया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है आपका, कक्षा में अर्थपूर्ण अधिगम को सुसाध्य बनाने के लिए अध्यापिका को अपनी कक्षा में सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, भाषीय विविधता को क्या करना चाहिए, तो उसको अंडरस्टैंड करना चाहिए, समझना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी में आपका क्या है, कक्षा में प्रभावशाली अधिगम के लिए डैश वातावरण की रचना की जानी चाहिए, मतलब कोलैबोरेशन, सब लोग साथ में मिलकर काम करें। कंपटीशन करने से बच्चे, जब आपके जो बच्चे हैं छोटे हैं एट्थ तक, तो कंपटीशन अगर करेंगे तो उनके अंदर एक जेलसी की भावना आ जाती है, जलन एक दूसरे से करने लगते हैं, तो उन लोगों को कोलैबोरेशन सिखाना चाहिए, ना कि कंपटीशन, ठीक है। कंपटीशन में तो हम लोग हैं, अब कंपटीशन में तो आप लोग हैं, क्योंकि आपका ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम था, ठीक है। तो ये आपका CDP PAPER-2 की हो गई आंसर की, बाकी भी आपको सब्जेक्ट्स की दी जाती रहेगी यहाँ पे। और चैनल पे आप नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए। Thanks for watching. Comment करके आप अब मुझे अपने मार्क्स बताना मत भूलिएगा।